नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है यूट्यूब चैनल AsclepiusAyurveda में। दोस्तों, आज के सेशन में हम चर्चा करेंगे गिलोय गिलोय के गुणों के बारे में, गिलोय का वैज्ञानिक नाम क्या है, यह किस तरह का पौधा है, इसके कौन-कौन से पार्ट्स में औषधीय गुण पाए जाते हैं, इन्हें किस किस नामों से जाना जाता है, ये कौन-कौन से रोगों में काम में आता है, इन सारी चीज़ों की हम जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आपको देंगे। तो दोस्तों आइए चलते हैं आगे वीडियो में। गिलोय, इसका वैज्ञानिक नाम टीनोस्पोरा कॉर्डिफोलिया है। यह एक लता वाला पौधा है जो आमतौर पर आसपास दिखाई देता है, घरों के आसपास, जैसे किसी पेड़ पे, किसी पौधे पे ये लतर के रूप में दिखाई देता है। इसकी पत्तियां पान के पत्ते जैसी दिखाई पड़ती हैं। गिलोय को कहीं-कहीं गुड़ची तथा आयुर्वेद में महत्वपूर्ण स्थान होने के कारण इसे अमृता के नाम से भी जाना जाता है। यदि बात करें इसमें औषधीय गुणों की, तो गिलोय के पत्तियों और तनों दोनों में औषधीय गुण होते हैं। इनसे सत निकालकर विभिन्न प्रकार की दवाइयाँ बनाई जाती हैं। गिलोय की तासीर गर्म होती है, यह तैलीय होता है और इसका स्वाद कड़वा होता है। गिलोय औषधीय गुणों वाला लतर है जिसका इस्तेमाल शुगर नियंत्रित करने, शरीर से सूजन को कम करने, बॉडी को इंटरनली क्लीन करने, सांसों से रिलेटेड प्रॉब्लम को दूर करने, इम्यून सिस्टम ठीक करने और प्लेटलेट्स की संख्या बढ़ाने में कारगर है। गिलोय मानसिक दबाव से रिलेटेड प्रॉब्लम को भी सही करता है। इसके अलावा भी ये कई बैक्टीरिया जनित रोगों में कारगर है। गिलोय के अद्भुत औषधीय गुणों के कारण सभी लोगों के लिए ये फ़ायदेमंद है, किंतु कुछ लोगों पर यह विपरीत प्रभाव भी डाल सकता है, इसलिए बिना चिकित्सकीय परामर्श के इसका सेवन न करें। दोस्तों, I hope आपको गिलोय से संबंधित जानकारी अच्छी लगी हो। तो दोस्तों, इसी तरह की जानकारी के लिए चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना न भूलें, ताकि मैं आपको इसी तरह छोटे-छोटे वीडियो के माध्यम से जानकारियाँ देते रहूँ। मिलते हैं नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।